कर दोस्तों मेरा नाम है बिवेक भारत वाज आप देख रहे हैं हमारे चैनल टेक्नलोजी विद बिवेक जहां मैं हर रोज मोबाइल और कंप्यूटर टेक्नलोजी से जुड़े हुए धेड़ सारे वीडियोस लेकर आता रहता हूं अगर आप होरे चैनल पर नए हैं और आप आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं सब्सक्राइब करते बग बैल आइकन को जरूर प्रेस कीजेगा ताकि आपको हमारे लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन जलते जल मिल सकी आई दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं बहुत ही इंपोर्टेंट हम आज जो बात करने जा रहे हैं दोस्तों वह बहुत ज्यादा जोड़ी हुई है आपसे और आपके घर में जो बच्चे होते हैं उनसे ऐसा देखा गया है कि जब भी कोई ऐसे ऑनलाइन गेम खेले जाते हैं ऐसे हम कुछ भी गेम्स का एक्जाम पर ले सकते हैं हम दाम तो जाएंगे और पेमेंट मेठट पर जाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आप गूगल प्ले बैलेंस भी रख सकते हैं और अलग-अलग यूपी आईडी को यहाँ पर एंटर करा कर या फिर आप जो है यहां पर अपने क्रेट काड की जो इन्फॉरमेशन यहां फ transaction कर देते हैं बीना आपको पते चले क्योंकि उस फोन में ही जो है आपका OTP आ जाता है वहीं से transaction हो जाता है और यहां पर जो है इंस्टेंट हम कह सकते हैं बैलन्स भी यहां से पे हो सकता है कर दोस्तों इस से बचने के लिए आपने देखा होगा आजका सारे मोवाइल फोन्स जो है हम कह सकते हैं कि fingerprint sensor से इनेबल ला रहे हैं सबुर फिंगरपुंट सेंसर आता है आपको करना करना है authentication पर जाने के बाद सबसे पहले मैं आपको यह जो नीचे लिख रहा है यह बता देता हूं यहां लिखा है required authentication for purchases इसमें आपको तीन options दे हुए हैं आप authentication की जरुवत आपको कपकप पड़ेगी सबसे पहले है for all purchases through Google Play on this device गूगल प्ले पर जो है जबाइस पर आप जितने भी purchases करेंगे उसके लिए आप authentication enable कर सकते हैं जैसा मैंने किया हुआ है इसके बाद आप हर 30 मिट का भी कर सकते हैं और आप never भी कर सकते हैं इसमें लिखा हुआ है to protect your account authentication may be required for purchases in some apps regardless of setting इसके बाद दोस्तों आपको बताते हैं जो option आप देख पा रहे हैं biometric authentication का for Google Play purchases on this device यह मैंने enable किया हुआ था मैंने यह video record परने के लिए disable किया हुआ है जब आप इसे पहली बार enable करेंगे तो enable करने के time जो है आपका जिस Gmail ID से आपका यह Google Play Store बना हुआ है आपने इसको बना हुआ है अकाउंट को उस Gmail ID का password आपको जो है यहां पर इंसर्ट करना है password इंसर्ट करने के बाद देखिए हम यहां password इंसर्ट करते हैं पासवर्ड इंसर्ट करने के बाद जो है दोस्तों यहां पर आप सब्सक्राइब होने के बाद होगा क्या माली आप कोई भी एप को फूर्ट सुअ घर करते हैं आप अप सकते हैं हैं जैसा कि हमने सब्सक्रिप्ण बच्चों ने इतने ज्यादा पैसे जो है ममी पापा के debit of credit card से खर्च कर दिये और वो पता नहीं चल पाए और वो पता कब चल पाए जब उन credit cards का बिल जनरेट हुआ एक महीने के बाद और यह संख्या लाकों में थी तो दोस्तों इससे बचने के लिए आप जो है अपने बच्चों को जब मोबाइल फोन देते हैं खेलने के लिए जो भी काम करने के लिए आप इन चीजों का विशेश ध्यान रखें और बायोमेट्रिक को जरूर आप इनेबल करके रखें इससे जो है आपको भी फायदा होगा और आपके जो ट्रांडेक्शन्स हैं या जो मनी वह भी जो है बिल्कुल घाटे में नहीं चाहिए तो दोस्तों मैं आशा करता हूं आपके वीडियो पसंद आया होगा ज्यादा से आदा अपने दो पसंद आया है तो लाइक कीजिए कमेंड कीजिए चैन को सब्सक्राइब कीजिए मेरा नाम है ब्रेक भरत वाच थेंक यू